हुआ है नमस्कार दोस्तों मैं हूँ संजीव और आप देख रहे हैं मेरा यूटूब चैनल संजीव पार्ट साला तो यहां पर हमारे पास एक राउटर है आपके पास कोई भी राउटर हो ठीक है चाहें वो नया हो या पुराना हो से कोई मतलम नहीं है सिर्फ उसमें सिंगल बेंड या डबल बेंड बेंड होगा तो ज्यादा अच्छा होगा सिंगल बेंड होगा तब भी कोई प्राब्लम नहीं है मैंने इससे पहले एक वीडियो बनाया था जीओ एर फाइबर कॉलिंग को लेकर तो अगर आप जीओ एर फाइबर से कॉलिंग करना चाहते हैं तो यहां पर हमारे पास एक रावतिर में आपको बताऊंगा बिल्कुल फ्री आप इंटरनेट चला सकते हैं इने चला सकते घ्रकbor्श चाहें से अपके पहले तो आपके पास कोई भी एक router होना चाहिए बस router आपका अच्छा powerful होना चाहिए तो आपके पास एक router यहाँ पर होना चाहिए बस router छोटी हो ग्व भी हो उससे कोई मतलम नहीं है तो हमारे पास यह इतनी बड़ी नयटेद है उसके अलावा आपको चाहिए type c to ethernet ठीक है यह आपको एक dongle चाहिए तो मैंने अलग-अलग यह dongle purchase किये हैं ठीक है यह macbook में काम आता है तरहसल होता क्या है कि जैसे macbook के अंदर USB आपको नहीं देखने को मिलती है तो इसी के द्वारा data transfer होता है ठीक है type c to ethernet ठीक है तो वह एक अलग process है तो यहां पर आपको यह एक dongle purchase कर लेना है यह जो dongle है यह आपको Amazon पर मिल जाएगा flip card पर मिल जाएगा लेकिन बहुत आप साउधान नहींगा क्योंकि बहुत सी ऐसी कंपनियां है आपको बहुत हाइफाई दिखा देंगी लेकिन होता कुछ नहीं मैंने अलग-अलग return कर दिया और मैंने इसी को रख लिया अचा इसमें एक फाइदा और था कि यहां यहां पर आपको मलब USB भी देखने को मिल जाती है अधर जो dongle थे उसमें USB भी नहीं थी ठीक है सिर्फ वो dongle था तो जितनी भी यह सारी चीजें हैं इनका link में description में दे दूंगा तो चाहें तो आप बाई कर सकते हैं और यहां पर जो है आपको USB भी देखने को मिलती है साथ ही USB सिर्फ देखने को नहीं मिलती है यह 3.1 यह 3.2 सपोर्ट करती है जनरेशन 3.1 यह जनरेशन 3.2 यह उस भी है ठीक है तो आपको एक यह चाहिए इसके लावा और आपको कुछ नहीं चाहिए आपको एक ऐसा phone चाहिए जिसके अंदर 5G internet हो ठीक है तो हमारे पास यहां पर एक phone है 5G internet ठीक है तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि यह जो आप का power है power board में आपको इसको plug करना है उसके बाद यह जो antenna है ठीक है यह जो antenna है जिसे यहां पर हमारे 4G SIM पढ़ जाती थी तो यह उसके लिए antenna है तो चाहें तो आप इसको antenna निकालने और चाहें तो आप ऐसे लगा रहने दें तो फिर उसके बाद आपको करना क्या है कि जो यह यह एक यह यह वाली एक यह यह Enough की जो निए केबल है यह आपको लगा देनी है अपने वैन वाले पोर्ट में ठीक है तो पीछे जो वैन वाला पोर्ट हो तो उसकें अंदर आपको यह यह लगा यह इथर ने डॉंगल ठीक है आप ध्यान से देखिए यहां पर यह इस तरीके से सिस्टम बन जाता है ओस्तों कर लेने के बाद अब जानते ही हैं कि अभी इंडिया के अंदर फ्री है चाहें आप जितना भी चलाओ वह भी आपको मतलब पैसा देना नहीं पड़ता है सिर्फ आपको रीचार्ज करना होता है ठीक है तो मतलब बेसिक आपको रीचार्ज कर लें और उसे में अलिम्टेट 5G चलाते रहें जो आप यह जब तक चालू होता है तब तक मैं आपको दूसरी बताता हूं लेकिन दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और जो मैं यह जितने भी मैं मलब वीडियो बनाता हूं यह आपको इंटरनेट पर कहीं भी आपको दे और ठेर सारे वीडियो बताएं हैं जी ओ एर फाइबर को लेके और अन्य चीजों को लेकर तो मैं जितने भी वीडियो बनाता हूं सबसे पहले उसको एक्सपेरिमेंट करता हूं उसमें पैसा लगाता हूं फिर उसके बाद जो है जब वह बिलकुल कम्प्लीट हो जाता है 100 100% सेक्योर होता है और 100% जेन्मन होता है उसके बाद भी मैं आपको बताता हूं तो मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल अभी नया-nया है और चाहें तो आप मेरे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं इसके अंदर भी कम्प्लीट प्रोसेस आगे लेकिन अभी इसके अंदर इंटर eder internet से अगर इसके अंदर Internet आता तो यहांपर ethernet का sign बन को आ जाता क्योंकि अब यहांपर नहीं ethernet connect करने के लिए अब लोग यह वाला इसके अंदर हम लोग connect करेंगे तो दोस्तों फोन कि it screen को आन करते हैं यहां पर आपको सीधे चले जाना है setting के अंदर यहाँ पर setting और setting के अंदर यहाँ पर more के अंदर आपका अगर हो ठीक है hot sport वाला तो more के अंदर और otherwise अगर hot sport के अंदर अगर आपका हो तो hot sport के अंदर चले जाना है तो यहाँ पर देखिए वाइफाई होड़ स्पोर्ट होता है Bluetooth होता है ठीक है USB होता है और एक नया जो फीचर्स आजकल देने लगे हैं मोवाइल के अंदर तकरीबन यह एक डेड़ साल से यहां पर है इथरनेट टीथरिंग ठीक है तो यह वाला जो फंसन है जैसे ही आप आन करेंगे तो इससे क्या होगा Ethernet Tethering हो रहा है Ethernet Tethering का मतलब यह है कि आपका जो है यह है Ethernet ठीक है यह Ethernet cable है और इसके माध्यम से यह जा रहा है तो Wi-Fi होड़ स्पोर्ड के द्वारा एक होता है एक होता है USB Tethering एक होता है आपको प्रूफ के साथ में दिखाता हूं यहां पर देखी है हमारा on हो चुका है और अगर मैं आपको यहां पर दिखाओं एक सेकंड में इसको यहां रख देता हूं जिससे आपको पता चलता रहे है इसका मतलब यह है कि इंटरनेट चालू हो चुका है यह टीपी लिंक का राउटर है तो मैं इससे आपको कनेक्ट करके दिखाऊंगा साथी में इंटरनेट चलाके भी आपको दिखाऊंगा तो यहां पर मैं इसकी स्क्रीन को ऑन कर लेता हूं इसके अंदर जाएंगे वाइफाइ के अंदर जाएंगे और वाइप आई जैसे यहां सेर्च करेंगे देखी है हमारा इयर वाला अलग है ठीक है और ये जो है आप मतलब TP link का यह अलग है, यहाँ पर 5 GHz और 2.4 GHz, यहाँ पर दो band है, ठीक है, तो हम लोग कोई भी एक band को select कर लेते हैं, माली जी हम लोग 5 GHz को select कर लिया है, चला के भी दिखा देता हूँ, यह देखिए, यह सभी चीजे चल लहीं है, कोई भी problem नहीं है, सारी चीजे चल लहीं है, कोई भी problem नहीं है, अच्छा मैं आपको एक बार flight mode लगा के दिखा देता हूँ, flight mode मैंने इसमें लगा दिया है, और उसके बाद फिर मैं अपना connect कर लेता हूँ, देखिए, हमारा connect हो चुका है Wi-Fi, और हमारा जो है, मैं आपको फिर से चला के दिखा देता हूँ, यहाँ पर देखिए, इस सारी चीजे चल लहीं है, अब इसके बाद मैं आपको speed भी एक ब फिलाल डाउनलोडिंग की speed आपको Geo Air Fiber से ज्यादा मिलेगी, आप 800-900 रुपे खतम करते हैं, और यहाँ पर आपका free और उससे double आपको speed देखने को मिलेगी, चाहें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, तो दोस्तों इस तरीके से आप विल्कुल free internet चला सकते हैं, अपने क कोई भी पुराने router के अंदर, तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने home को smart home में convert कर सकते हैं, कुछ basic सी चोटी-चोटी चीजे करके, और मेरा जो video बनाने का main उद्देश होता है, वो आपकी जिंदगी को बहुत सरल और बहुत आसान करना होता है, मेरा जो topic होता है, वो घर स होता है, तो इसलिए अगर आप मेरे चैनल उपर आई हैं, तो चैनल को ज़रू सस्क्राइब करें, और बेल आइकन को भी प्रस करें, मेरा भी नया नया चैनल है, छोटा सा चैनल है, तो चाहें तो आप इसकी help कर सकते हैं, thank you for watching, जै हिंद, जै